हेलो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे growth and development के बारे में। जो growth and development का कंटेंट है वो मैं आपको दो वीडियोस में प्रोवाइड करूंगी। आज की वीडियो में हम बात करेंगे आपके growth and development के डिफरेंसेस एंड मीनिंग के बारे में, Types of development के बारे में और factors affecting growth and development के बारे में। तो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि जो हमारी पिछली वीडियो थी CDP की, उसमें हमने बात की थी साइकोलॉजी के इंट्रोडक्शन के बारे में, कहाँ से स्टार्ट हुई थी, कैसे स्टार्ट हुई थी, कैसी इसकी जर्नी यहाँ तक पहुँच गई कि आज हमको उसको पढ़ने की ज़रूरत पड़ गई है। और आ, हमने उसमें पढ़ा था schools, different schools of psychology भी हमने उसमें पढ़ा था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं उसका लिंक आपको प्रोवाइड करवा दूंगी, आप देख सकते हैं। फिर आप इस वीडियो पे आके इस वीडियो को देख सकते हैं ताकि आपको एक कंटिन्यूटी बनी रहे आपकी वीडियोस में। ठीक है, तो चलो अब आज इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो आप लोगों को पता होगा कि आपने देखा होगा कि growth and development जो वर्ड्स हैं बहुत सिमिलर वर्ड्स हैं, हम बहुत इंटरचेंजेबली इनको यूज़ कर लेते हैं। कहीं ग्रोथ पे बोल देते हैं, कहीं development बोल देते हैं। लाइक फॉर एग्जांपल मैं आपको एक एग्जांपल देती हूँ। हम ये बोलते हैं कि इस बच्चे की ग्रोथ अच्छी है, या इसकी जगह हम ये भी बोल देते हैं कई बार इस बच्चे की development अच्छी है। तो ये कोई भी नॉर्मल मैन ये चीज़ बोल देगा, development एंड ग्रोथ को इंटरचेंजेबली यूज़ कर लेगा। बट इस वीडियो को देखने के बाद आप इन दोनों वर्ड्स को ऐसे यूज़ नहीं करेंगे, आपको इनके मीनिंग्स भी पता लग जाएंगे और इनके डिफरेंसेस भी पता लग जाएंगे। तो चलो बात करते हैं पहले ग्रोथ के बारे में। सी, जो मैं आपको उससे पहले आपको एक चीज़ और बता देती हूँ कि जो मैं बोल रही हूँ उस पर ज़्यादा फोकस कीजिए, जो स्क्रीन पे है वो आपको पीडीएफ के फॉर्म में नीचे मिल जाएगा, आप वहाँ से भी उसको देख सकते हैं। बट जो मैं बोल रही हूँ वो चीज़ आपको कहीं रिटर्न फॉर्म में नहीं मिलेगी, इसलिए you should focus on my words कि मैं क्या समझाना चाहती हूँ आपको। जो ये तो रिटर्न लैंग्वेज है, ये तो आपको मिल जाएगी, वैसे स्क्रीन पे देख के भी आपको मिल जाएगी, तो आप मेरे वर्ड्स पे ज़्यादा फोकस करिए। ठीक है, पहले बात करते हैं। मैं आपको कोई डेफिनेशन नहीं बताने वाली, मैं आपको सिर्फ सिंपल वर्ड्स में समझाने वाली हूँ और उन्हीं सिंपल वर्ड्स को कंपाइल करके आप एक डेफिनेशन खुद बना सकते हैं। तो चलो बात करते हैं ग्रोथ की। ग्रोथ क्या होती है, वैसे आपके लिए ग्रोथ क्या है? हम सिंपल लैंग्वेज में ये बोल सकते हैं ग्रोथ वो है जो हम देख सकते हैं, the things that we can see. Like for example height increase होती है तो आप वो चीज़ देख सकते हो, आपका वेट इंक्रीज होता है या डिक्रीज होता है वो चीज़ आप देख सकते हो, तो वो क्या है, ग्रोथ है। ठीक है, the things that we can count on, ठीक है, वो चीज़ क्या है, ग्रोथ है।
आपका इस चीज़ को हम क्या बोल सकते हैं, ये सारी चीज़ें क्या है, ग्रोथ है। आप ये भी बोल सकते हो ग्रोथ क्या है, फिजिकल एस्पेक्ट है, सिर्फ ह्यूमन बॉडी का फिजिकल एस्पेक्ट जो हम चीज़ देख सकते हैं, फिजिकली देख सकते हैं, जिस चीज़ को हम मेजर कर सकते हैं, ठीक है। आप जो ग्रोथ है उसको आप नंबर्स में ले सकते हैं, आप उसको किसी मेजरिंग यूनिट के साथ आप उसको मेजर कर सकते हैं, लाइक आपकी हाइट आप सेंटीमीटर्स में मेजर कर सकते हैं और आपका वेट आप किलोग्राम्स में वेट कर मेजर कर सकते हैं। वो सारी चीज़ें क्या हैं, आपकी ग्रोथ है, ठीक है। ग्रोथ ये है। और आप क्या बोल सकते हो, ग्रोथ आपको पता है कि ग्रोथ जो है वो एट अ पीरियड, ठीक है, रुक जाती है, at a certain period of a life रुक जाती है। आप थ्रू आउट your life आप ग्रो नहीं करते, आप सर्टेन पीरियड के बाद रुक जाते हैं। जैसे अब मैं आपको एग्जांपल दूं अपने ह्यूमन बॉडी का, तो जब कंसेप्शन के टाइम में तो आप बच्चा कहाँ से स्टार्ट होता है, एक ब्लड क्लॉट से स्टार्ट होते होते कहाँ तक पहुँच जाता है, एक फुल्ली ग्रोन चाइल्ड तक पहुँच जाता है, ठीक है। तो वो कैसे होता है, ग्रोथ की वजह से होता है। तो हम क्या बोल सकते हैं, ग्रोथ उस टाइम क्या है, बहुत पीक पे होती है। आप प्रीनेटल पीरियड में आपकी ग्रोथ जो होती है वो पीक पे होती है, सबसे ज़्यादा होती है, ठीक है। और उसके बाद इन्फेंसी में, आफ्टर बर्थ इन्फेंसी में ग्रोथ बहुत ज़्यादा स्पीड से होती है, ठीक है। एक जो आपका न्यू बॉर्न चाइल्ड है वहाँ से लेके एक साल के बच्चे में ग्रोथ जो चेंजेस होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा रैपिडली होती हैं, ठीक है। तो क्या है वो ग्रोथ है, बट वो लिमिटेड है। आपकी ग्रोथ जो है वो लिमिटेड है within a short period of a time, या मतलब एक fix period of a time बोल सकते हैं हम, वो रुक जाती है। वेर एज your development ऐसा कुछ नहीं होता। चलो हम कंपैरिजन बाद में करेंगे, पहले सिर्फ आप ग्रोथ समझ लीजिए। तो हम क्या बोल सकते हैं, ग्रोथ जो आपकी है वो क्या है, क्वांटिटेटिव है। क्वांटिटेटिव का मतलब है क्वांटिटी डिपेंड करती है ना, नंबर्स है आपके पास, ठीक है, कितनी बढ़ी है, कितनी डिक्रीज हुई है, क्या हुआ है, वो सब कुछ आपके पास क्वांटिटी है। और जो आपकी ग्रोथ है वो क्या, किस पे डिपेंड करती है, हेरिडिटी पे डिपेंड करती है। आपकी हेरिडिटी, जैसे आपके पेरेंट्स होंगे वैसे ही आप कहीं ना कहीं होंगे, तो क्या है आपकी ग्रोथ जो है वो हेरिडिटी पे डिपेंड करती है। और आपकी जो ग्रोथ होती है वो क्या है, वो लीनियर है। लीनियर का मतलब क्या होता है, एक स्ट्रेट लाइन है, मतलब सीक्वेंस में चलेगी वो, ठीक है। जैसे कि आप फर्स्ट क्या बोल सकते हो, जब बच्चा होता है, जब आफ्टर बर्थ बच्चे के, तो वो पहले क्या होता है, पहले वो नीचे आराम से लेटा रहता है, ठीक है। फिर उसके बाद क्या होता है, वो धीरे धीरे अपनी नेक को बैलेंस करना सीखता है, ठीक है, वो अपनी नेक को बैलेंस करता है। फिर उसके बाद क्या होता है, फिर उसके बाद वो क्या करता है, अपनी अपर बॉडी को बैलेंस करता है, अपर बॉडी को बैलेंस करता है, और उसके बाद वो अपनी लोअर बॉडी को बैलेंस करता है। होता है ना ऐसा कि पहले वो अपना गर्दन, अपनी नेक संभालना सीखेगा, फिर अपनी अपर बॉडी संभालना सीखने का, बैठना सीखेगा। जैसे बैठना सीखेगा उसके बाद वो थोड़े टाइम बाद खड़ा होना सीखेगा, ठीक है, किसी सहारे के साथ वो खड़ा होना सीखेगा। उसके बाद वो क्या करेगा, चलना सीखेगा। तो ये क्या है, एक सीक्वेंस है चलना। ऐसा थोड़ी है कि बच्चा पहले चलता है, फिर उसके बाद बैठना सीखता है, उसके बाद अपनी गर्दन संभालता है, नहीं, वो क्या करता है, एक सीक्वेंस में चलता है। वो ग्रोथ क्या है, वो सीक्वेंशियल है, वो बहुत आ, मतलब उसमें चलती है, सीक्वेंस में चलती है। तो ग्रोथ क्या है आपकी, ग्रोथ आपकी ग्रोथ आपकी सीक्वेंशियल है, ठीक है, सीक्वेंशियल है, ठीक है। वो क्या चलती है, वो आपकी उसमें चलती है, एक सीक्वेंस में चलती है, वो लीनियर है। ग्रोथ इज लीनियर मतलब सीक्वेंस में चलती है। अब बात करते हैं हम development की, ठीक है। Development क्या है? Development है आपका जो चीज़ें आप फील कर सकते हो, ठीक है। अब आपको कहीं पेन होती है तो आप उस चीज़ को देख तो सकते नहीं हो, ठीक है। विदन आपको अंदर से पेन हो रही है, आपको अंदर ही पता लगेगा कि वो पेन हो रही है, कोई देख के नहीं आपको बता सकता है कि आपको पेन हो रही है, ठीक है। वो क्या है, आप चीज़ें फील कर सकते हो। वैसे ही development है, जो development है वो बहुत ही ज़्यादा ब्रॉड टर्म है। चले जैसे मैं आपको बात करती हूँ, जैसे हम ग्रोथ की बात करते हैं, ये है आपका ग्रोथ, ठीक है, एक टर्म ये है। फिर है आपके पास आपका फिजिकल एस्पेक्ट, ठीक है, फिजिकल एस्पेक्ट कि आपकी फिजिकली आपकी ग्रोथ कितनी हो रही है, कुछ भी, ठीक है, ये आपका फिजिकल एस्पेक्ट है। फिर आपके पास सोशल एस्पेक्ट है कि सोशली आप कितना ग्रो कर रहे हो, ठीक है। फिर आपका इमोशनल एस्पेक्ट है कि आप इमोशनली कितना ग्रो कर रहे हो, ठीक है। एक ये हो गया आपका मेंटल एस्पेक्ट, ठीक है, आप मेंटली कितना स्ट्रांग होते जा रहे हो। तो ये सारी क्या चीज़ें हैं, ये डिफरेंट डिफरेंट टर्मिनोलॉजीज है, बट ये सारी टर्मिनोलॉजीज किसके अंदर आती है, ये सारी टर्मिनोलॉजीज आती है development के अंडर, ठीक है। ये जो सारी टर्मिनोलॉजीज है आपका, हम ये बोल सकते हैं कि development क्या है, एक रूम है, एक बहुत बड़ा रूम है जिसके अंदर छोटी मोटी चीज़ें जैसे कि ग्रोथ, आपका physical aspect, social aspect, emotional aspect, mental aspect, सारी जितने भी एस्पेक्ट्स हैं वो सारे ग्रोथ के अंदर आते हैं। आपके इवन आपका मैच्योरिटी, ठीक है, ये भी क्या है आपका, ये भी क्या है, ये भी आपके development के अंदर आते हैं। तो ये सारी चीज़ें क्या है, development है। तो आपको जब हमने बात की थी ग्रोथ की, तो हमने ग्रोथ में क्या बात की थी, ग्रोथ सिर्फ फिजिकल एस्पेक्ट है, बाहर से जो चीज़ें हमको दिखती है वो ग्रोथ है। बट आपका development बाहर से जो चीज़ें दिख रही है वो भी है, क्योंकि growth is a part of development, तो वो चीज़ भी कंसिडर्ड होगी, फिजिकल एस्पेक्ट भी आएगा, बट उसके साथ साथ आपका इमोशनल, सोशल, मेंटल सारे एस्पेक्ट्स आएंगे आपके, ठीक है। तो development क्या है, सारे एस्पेक्ट्स को फील करना है। लाइक आपको फॉर एग्जाम्पल जब आप पाँच साल के थे, ठीक है, when you were of five years, ठीक है, अगर आ, मैं आप बात कर तीन स्टेजेस में कंपेयर करती हूँ, five, fifteen and twenty five years के बच्चे को कंपेयर करती हूँ, ठीक है। पाँच साल का बच्चा है, वो कोई चीज़ के लिए ज़िद कर रहे हैं, ठीक है, कोई भी चीज़ उसको लेनी है, कोई खिलौना लेना है, कुछ भी लेना है, उस वो उसके लिए ज़िद कर रहा है, ठीक है। तो आप क्या करेंगे उसको, पाँच साल का बच्चा कैसे उस चीज़ को, और घर वाले उसको वो चीज़ नहीं लेके दे रहे हैं, तो वो कैसे रिएक्ट करेगा, वो क्या करेगा, वो रोने लग जाएगा, ठीक है। He will start crying, he will start crying.
He will start crying. Then अब फिफ्टीन ईयर्स का जो बच्चा है, सेम चीज़ है, उसको भी कोई चीज़ चाहिए और उसके घर वाले उसको वो नहीं लेके दे रहे, तो वो क्या करेगा, वो नाराज़ हो जाएगा, ठीक है, वो बात नहीं करेगा अपने घर वालों को, इग्नोर करेगा, ही विल स्टार्ट इग्नोरिंग, ठीक है। वही बात, अब पच्चीस साल का इंसान इस चीज़ में क्या करेगा, अगर उसको कोई चीज़ चाहिए और उसको वो चीज़ नहीं दे रहे उसके घर वाले या कुछ भी है किसी रीज़न की वजह से वो चीज़ नहीं ले सकते, तो वो क्या करेगा, वो सिचुएशन को समझेगा, ठीक है, वो सिचुएशन को समझेगा कि मेरे घर वालों ने मुझे मना क्यों की, ठीक है, वो he will try to understand, he will try to understand. तो ये सारी चीज़ें क्या है, development है from five year to twenty five years. जैसे आप पाँच साल के थे वैसे आप पंद्रह साल के नहीं हो सकते, और जैसे आप पंद्रह साल के थे वैसे आप पच्चीस साल के नहीं होंगे। ये चीज़ें क्या हैं, ये जो ग्रोथ है, ठीक है, फ्रॉम क्राइंग टू अंडरस्टैंडिंग, ये चीज़ क्या है, development है। I hope इस एग्जाम्पल के थ्रू आपको आराम से समझ आ गया होगा कि मैं समझाना क्या चाहती हूँ, development क्या होती है, ठीक है। आपको मैंने ये भी बता दिया है कि development क्या है, एक पूरा रूम है, उसमें जो छोटी मोटी चीज़ें हैं, रूम में बहुत सारी चीज़ें रखी होती है, वैसी चीज़ें क्या है आपकी growth, development, maturity, everything comes in this only. और अब बात करें आपकी development की, जो ग्रोथ, ग्रोथ आपकी लीनियर थी, ठीक है, और आपकी जो development है वो स्पाइरल है। स्पाइरल का मतलब क्या होता है, एक दूसरे से रिलेटेड है, एक चीज़ रिलेटेड है दूसरी चीज़। आपकी development किस चीज़ पे मेनली, मेनली फोकस करती है, आपके एक्सपीरियंसेस पे फोकस करती है कि आप कैसे, आपके एक्सपीरियंसेस क्या है, उससे आपने क्या सीखा, आपको क्या सीखा, आगे आपकी लर्निंग कैसी होगी, वो सारी चीज़ें क्या एक्सपीरियंस। हम इंसान क्या होते हैं, एक्सपीरियंसेस पे चलते हैं। हम जैसे सपोज आपने first time rose plant touch किया, ठीक है, आपने, आपको कांटा चुभा, ठीक है, पहली बार तो आपने टच कर लिया उसको, बिना आपको नहीं पता था वहाँ पर कांटा है तो आपने वैसे ही टच कर लिया। पर नेक्स्ट टाइम क्या होगा, जब आप, आपको याद रहेगा कि आपको कुछ चुभा है, नेक्स्ट टाइम आप क्या करोगे, जब भी आप रोज़ प्लांट के पास जाओगे तो आप उसको बहुत आराम से पकड़ोगे, आराम से देखोगे कि कहाँ से मुझे चुभ नहीं, चुभ नहीं सकता। तो वो क्या है, एक्सपीरियंस है, वो चीज़ क्या है, आपकी development है। तो आपकी development आपको समझ आ गया, ये चीज़ क्या है, ये रिलेटेड है। Development कब होगी, जब आपके फिजिकल एस्पेक्ट, आपके इमोशनल एस्पेक्ट, सोशल एस्पेक्ट, आप सब कुछ हर चीज़ को कंसिडर करते हुए आगे चलोगे तो वो चीज़ क्या है, development है। तो आपकी जो, जो development है वो क्या है, वो है आपकी स्पाइरल है, ठीक है, स्पाइरल है आपकी development, और whereas your growth is linear. तो चलो ये था आपका growth and development. ओवरऑल आपकी डेफिनेशंस अगर आप इनको पढ़ोगे वो बिल्कुल एग्जैक्टली वही है जो मैं आपको समझा रही हूँ। आपकी ग्रोथ लिमिटेड थी बट ये एक वाइडर टर्म है। ऑब्वियसली अब मैंने आपको बोला है ग्रोथ क्या है, Growth है सिर्फ एक छोटी सी चीज़ किसी रूम में पड़ी हुई, और वो रूम किसका है, वो रूम development का है, ठीक है, that is okay. अब आपको समझ आ गया होगा growth and development के बीच में क्या डिफरेंसेस है और उनके मीनिंग्स क्या क्या है। चलो फिर भी एक बार हम रिवाइज कर लेते हैं डिफरेंस और इस चीज़ को, growth and development के डिफरेंसेस को, ठीक है। Growth it includes only physical aspect. आपको मैंने समझा दिया था कि ग्रोथ क्या है, सिर्फ फिजिकल एस्पेक्ट पे बात करती है, वेर एज your development आपकी फिजिकल, कॉग्निटिव, इमोशनल, सोशल सारी चीज़ों पे वर्कआउट करती है। ग्रोथ क्या है, सर्टेन पीरियड ऑफ टाइम के बाद रुक जाती है, but your this development comes from womb to tomb, मतलब टूम मतलब आपका आपके कंसेप्शन से लेके आप सीखना स्टार्ट कर देते हैं टिल your death, आप कुछ ना कुछ सीखते रहते हैं, development आपकी होती रहती है, डे बाय डे आप में development हो रही है, आप कुछ ना कुछ नया सीख रही हैं और वो सीखना ही कहीं ना कहीं development है, ठीक है। आपकी जो ग्रोथ है उसको हम मेजर कर सकते हैं, but it can only be assessed, ठीक है, ये सिर्फ असेस की जा सकती है। Then your it is only quantitative. Quantitative का मतलब आपको पता है, क्वांटिटेटिव का मतलब क्या होता है कि मेजर सॉरी नंबर्स में ही आती है ये, क्वांटिटी हम इसकी बता सकते हैं। वेर एज your development, इसमें फिजिकल एस्पेक्ट भी है तो ये क्वांटिटेटिव भी होगी एंड क्वालिटेटिव भी होगी, पर ज़्यादा हद तक ये क्वालिटेटिव है, हम इसको क्वालिटी वाइज जज कर सकते हैं, ठीक है, असेस कर सकते हैं इसको। आपकी ग्रोथ में सिर्फ स्ट्रक्चरल चेंज आएगा, इसमें फंक्शनल एंड स्ट्रक्चरल चेंज दोनों आएगा। लीनियर है, हमने बात कर ली है, ये लीनियर है, स्पाइरल है, ये चीज़ हमने बात कर ली है। हेरिडिटी की भी बात कर ली है। हाँ, जो आपकी development है वो हेरिडिटी पे तो डिपेंड करती ही करती है, बट इन्वायरमेंट पे भी डिपेंड करती है। मैंने आपको जैसे बताया, अब ये चीज़ तो आपकी हेरिडिटी पे पहले से आपको पता तो नहीं था ना कि रोज़ में कांटे होती हैं, ठीक है। वो चीज़ आपने क्या की, आफ्टर बर्थ, आफ्टर हर चीज़ यहीं पर एनवायरनमेंट से सीखी है। और भी चीज़ें आप बहुत सारी चीज़ें सीखते हो एनवायरनमेंट से, हेरिडिटी आपको बहुत कम चीज़ें सिखा के देती है, बट आपकी जो ये सारी चीज़ें जो आप लर्न करते हो वो चीज़ें क्या हैं, आप अपने एनवायरनमेंट से सीखते हो। तो development क्या है, आपकी हेरिडिटी, आपकी development हम ये बोल सकते हैं हेरिडिटी प्लस एनवायरनमेंट पे डिपेंड करती है, ठीक है। Next is your learning is effective, is not effective, ठीक है। लर्निंग इफेक्ट नहीं करती आपकी ग्रोथ। आप लर्न कुछ सीख रहे हैं, नया सीख रहे हैं तभी आपकी ग्रोथ होगी, नहीं सीख रहे हो तो भी आपकी ग्रोथ होगी, but your development depends on your experiences and learning. जैसे मैंने आपको एक एग्जाम्पल दिया, उससे आपको समझ आ गया होगा, ठीक है। आप अब जो ग्रोथ है that is a part of development, but development is not the part of growth. आपकी ग्रोथ ना भी हो तो भी development होगी, आपकी ग्रोथ हो रही है तो भी development होगी, बट ग्रोथ हो ठीक है, growth may or not may or may not be leading to your development. ठीक है, development हर केस में होती ही रहेगी। तो ये था आपका आपका मेजर डिफरेंसेस जो मैंने आपको आ, समझा दिए, पहले भी समझाया था, अब आपको क्लियर हो गया होगा, हमने कुछ भी पॉइंट्स छोड़े नहीं है। नेक्स्ट हम बात करेंगे डोमेन्स या एरियाज या Types of development के बारे में। ठीक है, वैसे तो छः है हमारे पास, बट इसको जब हम मेनली क्लासीफाई करते हैं तो चार में करते हैं। फर्स्ट है आपका Physical Development, सेकंड है Cognitive Development, थर्ड है आपका सोशल, फोर्थ है आपका इमोशनल, फिफ्थ है आपका मॉरल, सिक्स्थ है आपका लैंग्वेज। आपका फिजिकल क्या है? आपका फिजिकल वही है कि हम क्या बात करते हैं फिजिकल में, आपके मोटर स्किल्स के बारे में बात करते हैं। ठीक है, मसल्स के बारे में बात करते हैं। इसके आपके दो टाइप्स आ जाते हैं, एक आपका ग्रॉस आता है, दूसरा आपका फाइन आता है। ठीक है, ग्रॉस एंड फाइन, आगे बात करेंगे इसके बारे में। कॉग्निटिव में आपकी जितनी भी लर्निंग, लैंग्वेज, थिंकिंग स्किल्स आती है, मेमोरी स्किल्स आती है, ये सारी आपकी रीजनिंग स्किल्स आती है, वो सारी आपके दिमाग से रिलेटेड है। ठीक है, आपके माइंड से रिलेटेड है, तो आपके कॉग्निटिव में वो आएगी। सोशल में, सोशल आप कैसे सोशल जो ह्यूमन बींग्स है वो सोशल एनिमल है, वो सोशली रहना, अकेले तो वो रह नहीं सकता, उसको सोशली इंटरेक्ट करना पड़ेगा सोसाइटी के साथ, तभी वो अपनी लाइवलीहुड या अपनी लाइफ जी सकता है। तो ये क्या है, जो social development भी एक इंसान की बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इमोशनल भी ज़रूरी है एंड मॉरल भी। बट जैसे आपकी जो ये तीन हैं, मैं अगर आपकी बात करूँ, इन तीनों को हम इन तीनों में ही फिक्स कर लेते हैं, कहीं ना कहीं जोड़ लेते हैं इनके साथ ही। तो जैसे आप फोर मेन डोमेन्स की बात करें, Physical Development, ठीक है, आपकी Physical Development मैंने आपको बता दिया, आपकी Gross motor skills, आपकी Fine Motor skills, मैं आपकी पढ़ाऊंगी इसको इसमें बहुत डिटेल में। फिर कॉग्निटिव में आपकी language development ही, इस पे मतलब इन cognitive, social and emotional development जो आपकी हैं, इस पे आपको बथेरी थ्योरीज मिल जाएगी, बहुत सारी थ्योरीज दी है। ठीक है, वो हम इन डिटेल बाद में डिस्कस करते रहेंगे, आने वाली वीडियोस में डिस्कस करते रहेंगे। बट फिजिकल बहुत छोटा सा पार्ट है, तो आज हम इसको फिजिकल वाले development को यहीं पर कंप्लीट कर लेंगे। ठीक है, अब हम बात करते हैं एक Types of development के बारे में। Physical Development में मैंने आपको बताया कि हम क्या बात करेंगे, आपके gross motor skills and fine motor skills के बारे में करेंगे। Cognitive Development मतलब आपकी language, thinking and memory skills के बारे में पढ़ेंगे। फिर इमोशनल में आपको हम फीलिंग्स को जज करें, अपने फीलिंग्स को कंट्रोल करने की और दूसरों के फीलिंग्स को समझने की कोशिश करते हैं। ठीक है, एंड सोशल में क्या है आपका कि कैसे हम सोसाइटी के साथ रिलेशनशिप बना सकते हैं कि वो हमारे को एक अच्छी लाइफस्टाइल प्रोवाइड कर सके, तो हम ये बात करेंगे। अब नेक्स्ट बात करते हैं, मैंने बोला है बाकी ये तीन जो है हमारा कॉग्निटिव, इमोशनल एंड सोशल, इस पर बथेरी स्टोरी सॉरी थ्योरीज है, तो हम इसको डिटेल में बाद में पढ़ते रहेंगे स्टेप बाय स्टेप। पर फर्स्ट हम क्या पढ़ेंगे आज, Physical Development के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, अब मैंने आपको बताया Physical Development क्या है आपका।
Physical development क्या है, टू टाइप्स का है, Gross motor skills. ग्रॉस का मतलब क्या होता है, बड़ा, टोटल, ठीक है। तो हम जब बच्चे में या किसी भी ह्यूमन बीइंग में Gross motor skills की बात करते हैं या development की बात करते हैं तो हमारा मतलब होता है मसल्स से, ठीक है। हमारे मसल्स कितने लार्ज मसल्स कैसे वर्कआउट करते हैं, जैसे आपका जब आप बैठते हो, खड़े होते हो, तो आप उसमें आपका क्या है, आपके लार्ज मसल्स जो है वो हेल्प करते हैं, ठीक है। आप चलते हो, सोते हो, ये सारी चीज़ें क्या है आपकी लार्ज मसल्स पे डिपेंडेंट है। तो ये आपकी क्या है, लार्ज, ग्रॉस का मतलब बड़ा, ठीक है। तो वो सारी चीज़ें क्या है आपकी Gross motor development. जब हम इन चीज़ों पे डेवलप, जब इन चीज़ों की development होती है तो वो क्या है आपकी Gross motor development. सेकंड है आपका fine motor development. Fine motor, fine से मतलब होता है छोटी छोटी फाइन चीज़ों पे। हम कई बार ऐसा कमेंट भी दे देते हैं कि ओवरऑल तो आपका परफॉर्मेंस अच्छा था या आपका जो फाइल थी वो अच्छी थी, but you should work on your fine skills, ठीक है। फाइन मतलब छोटी छोटी चीज़ों पे काम करना चाहिए। अब फाइन में कैसे हो सकता है, मेनली हम फिंगर्स की बात करते हैं फाइन में, ठीक है। तो फाइन में लाइक जैसे कि हम बोल सकते हैं कि जब हम लिखते हैं, when we are writing ना, तो हमारी कितनी Fine Motor skills हैं, ठीक है। Fine Motor skills का हम यूज़ करते हैं, फिंगर को कैसे चलाना है, पी कैसे लिखना है, then ए कैसे लिखना है, आर कैसे लिखना है, यू कैसे लिखना है, एल कैसे लिखना है। तो ये सारी चीज़ें क्या है, Fine Motor skills है। या जैसे हम लिखते हैं ए, जैसे हम लिखते हैं, सॉरी, लिखते हैं एस कैसे लिखते हैं, ठीक है, कैसे मूव करनी है अपनी फिंगर्स, you कैसे लिखना है, बी कैसे लिखना है, एस कैसे लिखना है, सी कैसे लिखना है, आर आई बी ई। तो ये क्या करना है आपको, सब्सक्राइब भी कर दो अगर आपको अच्छा लगा है तो। आप ये सारी चीज़ें क्या है, Fine Motor skills है आपकी, ठीक है। और जैसे हम जब आईलाइनर लगाते हैं, गर्ल्स यूजुअली जब आईलाइनर लगाते हैं तो कितने फाइन, थोड़ा सा भी अरे परे नहीं होना चाहिए। ड्राइंग करते हैं, कलर करते हैं जब हम, तो वो सारी चीज़ें क्या हैं आपकी Fine Motor skills. ये है आपका Fine Motor skills. तो आपको development, Physical Development समझ आ गई होगी, जो दो पार्ट्स में डिवाइडेड है, ग्रॉस एंड फाइन। ग्रॉस का मतलब बड़ा होता है, फाइन का मतलब छोटी छोटी चीज़ों पे वर्कआउट करना होता है। तो हमारी ह्यूमन बॉडी इन दो फिजिकल एस्पेक्ट्स पे डेवलप करती है, ठीक है। Next is factor affecting your growth and development. बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपकी ग्रोथ और development को रोकती है। जैसे इंटरनल फैक्टर्स में आपके डिजीजेज आ जाएंगे, आपकी इंटेलिजेंस आ जाएगी, डक्टाइल ग्लैंड्स हेल्थ आ जाएगी, थॉट प्रोसेस आ जाएगी कि कैसे कैसे वो आपकी ग्रोथ को इफेक्ट करते हैं। अगर आप बीमार हो तो हाँ, कहीं ना कहीं आपकी, या आपको कोई कोई बीमारी है तो उस चीज़ में आपकी ग्रोथ कहीं ना कहीं इफेक्ट होगी। मतलब लॉन्ग टर्म, शॉर्ट टर्म में तो चलो कुछ नहीं होता, थोड़े टाइम की ग्रोथ रुक जाएगी, बट ये लॉन्ग टर्म प्रोसेसेस में, मतलब कोई लॉन्ग टर्म डिजीज़ है आपको तो उसमें क्या होगा, आपकी ये डिजीजेस इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे। Then your external factors like your society, जो आपकी ये चीज़ें हैं एक्सटर्नल फैक्टर्स में मेनली हम बात करेंगे कि आपकी डेवलपमेंट पे, ठीक है, कैसे आपका फ़र्क पड़ता है आपकी डेवलपमेंट पे, ठीक है। सोसाइटी हो गया, इकोनॉमिक बैकग्राउंड हो गया, फूड, अगर आप अच्छा खाना नहीं खाएंगे तो आपकी ग्रोथ कहीं ना कहीं, अगर आपको इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट्स नहीं मिल रहे तो आपकी ग्रोथ कहीं ना कहीं इफेक्ट होगी उस चीज़ से। आपके इन्वायरमेंट से हमने बात की थी कि आपकी जो डेवलपमेंट है कहीं ना कहीं आपकी इन्वायरमेंट पे भी वो करती है, और आपके रिसोर्सेज जो आपको अवेलेबल है वो सारी चीज़ें आपकी क्या आती है इसके अंडर आती है कि ये कैसे इंटरनल और एक्सटर्नल फैक्टर्स आपकी growth And development को इफ़ेक्ट करते हैं। तो ये थी आज की वीडियो आपकी, इस पे हमने सब कुछ जो आज कवर करना था वो कर लिया है। अब एक वीडियो मैं आपकी प्रैक्टिस सेक्शन पे बनाऊंगी जिसमें आपको क्वेश्चंस मिल जाएंगे प्रैक्टिस करने के लिए। अभी नहीं इसके साथ अटैच कर रही, बाद में एक सेपरेट वीडियो मैं सोच रही हूँ दो तीन टॉपिक्स कवर कर ले, उसके बाद आपको एक वीडियो दे दूँ जिसमें आपके पास प्रैक्टिस क्वेश्चंस हो, आप प्रैक्टिस करो कितना आपने लर्न किया है उस चीज़ में। And that's all for today. अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो आप इसको लाइक कर सकते हो, शेयर कर सकते हो और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दो, कमेंट कर दो। बाकी।